हलो फ्रेंड्स आप सभीक अपनी यूटूब चैनल पर हार दिक स्वागत है इस वीडियो में हम आत करने वाले हैं छत्तपति साहुजी माराज यूनिवर्सिटी रिजल्ट लेटेस्ट अपडेट के बारे में तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोग आ चुके हैं छत्तपति साहुजी माराज यूनिवर्सिटी यानि कानपूर यूनिवर्सिटी की website पर कानपूर यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट को लेकर लगवग रिजल्ट को लेकर जो की notification देखकर आप असानी से समझाएंगे कि इसका डारेक्टरी और इंडारेक्टरी सीधा संबंध रिजल्ट डिकलेरेशन से है खासकार संसोदन से भी है कि क्या-क्या संसोदन करवा सकते हैं आप तो फ्रेंड्स अगर चैनल पर पहली बार विजट कर रहे हैं तो तुरन ते चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेडाकन के साथ साथ आल के बटन पर क्लिक कर लें जैसे कि सारे इंफार्मेसन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंसती रहे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं सैच्छिडिक सत्र 2020-21 यानि जो अभिहाल में ही इनकी परिच्छाएं हुई हैं 2020-21 की संपन्य हुई मुक्य परिच्छाओं में जिन परिच्छार्थियों के विशय प्रस्ण पत्र जेंडर फोटो जर्मतिति में आज में तुर्टी या परिवर्तन है ऐसे समस्त्र तत्यों सहित संबंदित महाविद्याले द्वारा अदोहस्ताच्छरी के कार्याले में दिनांक 25-8-2021 तक उपलब्द कराने का कष्ट करें जिससे कि उक्त के संबन में अग्रेतर कारवाई सुनिश्चित की जा सके तो फ्रेंट्स इस जो नोटिफिकेशन की वो दो एड्मिट कार्ड है उसमें जो एड्मिट कार्ड आपका जारी हुआ उसमें आपका उसमें विसाय कुछ गलत है उसमें आपका जेंडर गलत है या पर उसमें आपके प्रस्ट पत्र गलत है यानि आपके सब्जेक्ट गलत हैं प्रस्ट पत्र अलग-लग कुछ भी गलती है तो आप आसानी से परबर्तन करा सकते हैं 25-8-2-021 तक टाइम दिया गया है 25-8-2-021 तक आपको अपने महापेद जाले में संपर करना है अपने सारे प्रूफ डाकुमेंट के साथ अगर आपको वहाँ पर जेंडर गलत है तो आप हाई स्कूल की मारसिट ले जा सकते हैं अगर आपका वहाँ पर जन्दित ही कर ला तो आप अपना सही करवा सकते हैं जिसका टायम रखा गया है 25-8-2021 तक सेकेंड है कि यह जो नोटिस जारी किया गया उसको दूसरा माइन है कि रिजल्ट के ऊपर कैसे यह मैं देख आपको बता देता हूं यहाँ पर सब कुछ लिखा है कि सारी डाकुमेंट साहित आप 25-8-2021 तक उपलत कराने का कश्ट करें कानपूर यूनिवस्ट्री ऐसी कता ही नहीं चाहेगी कि रिजल्ट डिकलरेशन होने के बाद इस्टूडेंट लगातार आवाज उठाएं कि नहीं यह अमारा पोटो गलत आ रहा है इसमें अमारा जेंडर गलत आ रहा है इसमें हमारा विस्टाइग आ रहे है कानपूर 2021 के बाद ही डिकलेयर होने बाला है इस विसमें इस कार्याले नोटिस को देखकर और इसको पढ़कर और जो आपने अभी तक वीडियो में सुना उसके बारे में आपकी क्या राए है आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा और कानपूर यूनिवस्टी के बारे में रेजल्ड के बारे में जैसे ही कोई लेटेश्ट अपटेश्ट जारी की जाएगी कोई नया नोटिस जारी किया जाएगा आपके पास सबसे पहले वीडियो आ जाएगा ठैक्स पार वाचिंग और सब्सक्राइब मैं चनल